नेशनल जो है लगातार लाइव प्रसारण कर रहा था। मकसद यही था कि पूरा देश जो है हिंदुस्तान की जो गौरव गाथा है अंतरिक्ष के क्षेत्र में उसमें सहभागी बने, उसका हिस्सेदार बने और इसीलिए सारे प्रयास किए जा रहे हैं। हमारे संवाददाता भी अलग-अलग जगहों पर लगातार, क्योंकि एक बड़ी उपलब्धि होने वाली हिंदुस्तान के खाते में, खासतौर से हम जब बात करते हैं अंतरिक्ष के क्षेत्र की, जब हम बात करते हैं अंतरिक्ष के क्षेत्र में हिंदुस्तान किस तरीके से उभर कर सामने आया और 2014 के बाद से जो बड़ी तस्वीर बदली है, लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं इसरो को लेकर, अंतरिक्ष को लेकर लगातार सजग रहे और समय-समय पर वैज्ञानिकों को वो बताते भी रहे, उनका हौसला अफजाई भी करते हैं। लेकिन इसीलिए लगातार अलग-अलग जगहों से हमारे जो संवाददाता हैं वो रिपोर्ट भी भेजे। हमारे संवाददाता विकास सिंह ने क्या कुछ भेजा है वो एक बार हम देख लेते हैं।
चंद्रयान तीन की सफलता के बाद एक बार फिर से Aditya-L1 लॉन्च हो रहा है। कितना खास है Aditya-L1, हम जानते हैं। हमारे साथ जाने माने वैज्ञानिक Dr. Bharat Raj Singh हैं, उन्हीं से जानेंगे। सर, एक बार फिर एक बड़ी उपलब्धि है देश के लिए, Aditya-L1 किस तरीके से काम करेगा, कितना कुछ खास है ये मिशन?
चलिए, मैं सभी पहले तो दर्शकों को शुभकामनाएँ देता हूँ, वैज्ञानिकों को शुभकामनाएँ देता हूँ, भारतवर्ष से सभी निवासियों को और दूरदर्शन को भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ। Aditya-L1 लॉन्च होगा और ये Aditya-L1 एक ऐसा मिशन है जो कि सूर्य की गतिविधियों पर आ, इसका कंट्रोल देखेगा कि क्या गतिविधियाँ होती हैं और नई-नई चीज़ें खोज कर कर इसमें यह पता लगाया जाएगा कि इससे जो हीलियम में विघटन होता है, जो चीज़ें प्रकाश के रूप में आती हैं, गैसेस जो उस पर उथल-पुथल मचा रही हैं, कौन सी चीज़ कितना नज़दीक होने पर कब हमारे जीव जंतु पृथ्वी पर रहने वाले उस पर कितने इफेक्टेड होंगे, इन सब चीज़ों की खोज उससे होनी है। अब आइए, Aditya-L1 है क्या चीज़? यहाँ से इसकी दूरी जो ये 15 लाख किलोमीटर चलना है और वो ऐसे ऑर्बिट पर जा कर के इसको स्थापित करना है जहाँ पर पृथ्वी की ग्रेविटी और सूर्य की ग्रेविटी दोनों न्यूट्रल हो, दोनों का न तो उसकी ग्रेविटी की तरफ खिंचाव होगा ना पृथ्वी की तरफ खिंचाव हो। तो ऐसी जगह अगर ये लॉन्च होगा तो उस ऑर्बिट पर ये हमेशा बना रहेगा जब तक इसकी लाइफ आंकी गई है, वो लाइफ आंकी, उस पर बनी रहे।
देश के लिए गौरव का क्षण है, देश के लिए हर्ष करने का क्षण है और Aditya-L1 की यह उड़ान से पूरा देश हर्षित है। कैमरामैन आशुतोष गुप्ता के साथ विकास सिंह, डीडी न्यूज, लखनऊ।
तो आप देख रहे हैं लगातार प्रतिक्रियाएँ भी आ रही हैं और ये उम्मीदें हैं भारत के बढ़ते हुए भरोसे की है, क्योंकि लगातार अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत जो है वो अपने जो कदम है मजबूती के साथ रख रहा है। पाँच आपकी, आपके सामने स्क्रीन पे वो तस्वीरें हैं जो हिंदुस्तान ने अपनी गौरव गाथा का बखान किया था और कहा था कि हिंदुस्तान अंतरिक्ष क्षेत्र में अपने कदम मजबूती से रख रहा है। पाँच वो तस्वीरें जब इसरो की सबसे महत्वपूर्ण कि जो पृथ्वी की कक्षा से मिशन बाहर गई, वो पाँच तस्वीरें हैं। चाहे मंगलयान की बात करें, चंद्रयान वन की बात करें, चंद्रयान टू की बात करें, चंद्रयान थ्री, और ये पांचवा मिशन Aditya-L1 है और इसीलिए इसरो के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। चंद्रयान वन बाईस अक्टूबर 2008, चंद्रयान दो की बात करें तो बाईस, बाईस जुलाई 2019, Aditya-L1 यानी कि आज की तारीख 2 सितंबर 2023 बेहद महत्वपूर्ण होने वाली है। मंगलयान की बात करें तो 2019। ये पाँच वो बड़ी तस्वीरें आपने अपने स्क्रीन पर देखी जब हिंदुस्तान ने पृथ्वी की कक्षा से मिशन को बाहर भेजा और लगातार सफलता के झंडे भी गाड़े। चंद्रयान टू की अगर बात करें तो चंद्रयान टू ही सिर्फ असफल है, लेकिन वो भी लगातार आप दूसरी तस्वीर देख सकते हैं कि देश भर में पूजा हवन प्रार्थनाएँ की जा रही हैं कि Aditya-L1 को लेकर ये तस्वीरें बेहद महत्वपूर्ण हो जाती हैं। महत्वपूर्ण इसलिए हो जाती है कि भारत की प्रगति के साथ हर व्यक्ति, हर इंसान जुड़ता हुआ दिख रहा है। आप देख सकते हैं वाराणसी की ये तस्वीरें जहाँ पर लोग हवन कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, अर्चना कर रहे हैं। मकसद यही है, प्रभु से प्रार्थना कर रहे हैं कि वो Aditya-L1 भी सफल हो और जब वो L one orbit, halo orbit पर पहुंचेगा और वहाँ से जो जानकारी उभर कर सामने आएँगी धीरे धीरे, क्योंकि Aditya-L1 की अगर उम्र की बात करें तो लगभग पांच साल तक वहाँ पर वो रहेगा और पांच साल में बहुत कुछ जानकारी हिंदुस्तान के लिए बहुत ही प्रभावी होंगी। सूरज तक भारत के सफर की बात करें, मिशन का नाम Aditya-L1 यानी कि लगातार, और आदित्य इसलिए नाम रखा गया कि सूर्य भगवान के 12 नाम हैं, उन 12 नामों में से एक नाम आदित्य भी है। ये एक बड़ी बात, इसीलिए Aditya-L1 रखा गया। और ये जो मिशन है आने वाले दिनों में खासतौर से सूरज की जो जितनी भी जानकारियाँ हैं, जो भी रहस्य है, वो उनसे पर्दा उठाएगा। चाहे तापमान की बात करें, स्पेस वेदर की बात करें, वहाँ की जो अल्ट्रावायलेट किरणें हैं उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करेगा। ओजोन परत पर सूर्य के तापमान, वहाँ से किरणों का कितना असर होता है, क्योंकि लगातार क्लाइमेट चेंज हो रहा है, लगातार जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं उनकी संख्या बढ़ती जा रही है और इसीलिए यह बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से धरती से लेकर अगर एल वन की दूरी की बात करें तो लगभग 15 लाख किलोमीटर है, लेकिन धरती से लेकर सूर्य की दूरी लगभग 15 करोड़ किलोमीटर है। समय चार महीने का समय, ये चार महीने का समय वहाँ पर एल वन तक, हेलो एल वन तक पहुँचने का, ऑर्बिट एल वन तक पहुँचने का, और वहाँ पर पाँच साल रुककर जानकारी इकट्ठा करेगा। Rocket PSLV C fifty seven के माध्यम से ये जो है Aditya-L1 वहाँ तक पहुंचेगा। तो एक बड़ी उपलब्धि, बड़ा कीर्तिमान हिंदुस्तान के लिए। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं सात पेलोड होंगे जो अलग अलग जानकारी इकट्ठा करेंगे। हाई क्वालिटी की फोटोज वहां तक वहां से भेजेंगे, वहां की जो अल्ट्रावायलेट किरणें हैं उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे, जो तापमान है, जो सौर हवाएं चलती है, जो सौर कहा जाता है कि वहां के जो तूफान है उनके बारे में जो जानकारी इकट्ठा करेंगे। लगभग तीन सौ उन्यासी करोड़ का यह बजट रहा है Aditya-L1। Chandrayaan लगभग 600 करोड़ का था और इसीलिए दोनों जो मिशन है बेहद महत्वपूर्ण है। चांद पर हम पहुंच चुके हैं, अपना परचम फहरा चुके हैं, तिरंगा लहरा चुके हैं और अब बारी सूरज की है। और इसीलिए हमने देखा कि लगातार ये कुछ बड़े मिशन आप देख सकते हैं कि चंद्रयान वन की बात करें तो चंद्रयान वन 2008 की बात 2008 में लॉन्च किया गया। इसके बाद मिशन मंगलयान यह भी बेहद सफल रहा 2013 में। तो हिंदुस्तान जो है लगातार हिंदुस्तान जो है लगातार अंतरिक्ष के क्षेत्र में अपनी उपलब्धि, अपनी मजबूती दर्शाता रहा। चंद्रयान टू 2019 में भेजा गया, हालांकि ये सफल नहीं होगा, लेकिन चंद्रयान टू की जो असफलता रही है उससे बहुत कुछ सीखकर चंद्रयान थ्री को सफल किया गया और साउथ पोल पर लॉन्च किया गया। वो बड़ी तारीख, बड़ा वर्ष जो 2023 का चंद्रयान थ्री की बात करें कि हिंदुस्तान में पहला ऐसा देश बन गया था जब चंद्रयान थ्री को उसने साउथ पोल दक्षिणी ध्रुव पर लॉन्च किया था। अलका जी, कैसे देखती हैं, खासतौर से जब हम बात करते हैं बड़े मिशन की, पांच बड़े मिशन हिंदुस्तान ने पृथ्वी की कक्षा से बाहर निकाले और लगभग सफल भी रहे, वहां से जानकारी भी आई। क्या आपको लगता है कि हिंदुस्तान जो है अब अंतरिक्ष अंतरिक्ष के क्षेत्र में भी एक बड़ा सुपर पावर बनकर उभरा है?
जी हाँ, ये देखिए हमारे चंद्र चंद्रयान थ्री की जो सफलता थी इसने तो बिल्कुल भारत का झंडा गाड़ दिया, क्योंकि आज तक किसी ने इतना सफलतापूर्वक जो इस पर लैंडिंग साउथ पोल पे कर ही नहीं पाया था।
बिल्कुल।
और ये जो Aditya-L1 मिशन है ये बहुत महत्वपूर्ण इसलिए हो रहा है क्योंकि आ, अभी हमारा सोलर साइकिल भी चल रही है और सोलर साइकिल में सोलर साइकिल में ये 11 साल की होती है और 2025 में बीस बीस सौ पच्चीस में ये जो है ये सोलर मैक्सिमा होने वाला है और इस टाइम जो है वो सन की एक्टिविटी मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम उसमें विस्फोट होंगे, बड़े बड़े विस्फोट होंगे और इस वजह से इस वजह से वहाँ पे ये जो एक्टिविटी होगी इसकी स्टडी करने के लिए जो इसके अंदर सात पेलोड्स रखे गए हैं, ये पेलोड्स में इसमें जो वी ई एल सी है सबसे इंपॉर्टेंट पेलोड, सबसे इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि सन का जो एटमॉस्फेयर है, सन का जो एटमॉस्फेयर है, जो सन को हम देखते हैं वो फोटोस्फीयर कहलाता है।
सबसे इंपॉर्टेंट है,
उसके बाद जो उसका एटमॉस्फेयर होता है वो क्रोमोस्फीयर होता है, क्रोमोस्फीयर के बाद ट्रांजिशन जोन होती है, कोरोना होता है, फिर सोलर विंड होता है। तो जनरली हम फोटोस्फीयर को देखते हैं और वो इतना ब्राइट होता है कि उसके एटमॉस्फेयर को हम देख ही नहीं पाते हैं।
बिल्कुल।
जब पूर्ण सूर्य ग्रहण पड़ता है तब हम इसका एटमॉस्फेयर देख पाते हैं और उसमें भी जब चंद्रमा का साइज इतना बड़ा हो, उसके डिस्क इतनी बड़ी हो कि वो उसके लोअर एटमॉस्फेयर यानी कि क्रोमोस्फीयर और ट्रांजिशन जोन को ढक ले, तब हम कोरोना देख पाते हैं। इसी वजह से उसको हम घोस्टी कोरोना भी कहते हैं। बहुत जल आसानी से नहीं दिखता उस टाइम डायमंड रिंग वगैरह।
और शायद इसीलिए एल वन वो जगह चुनी गई जहाँ पर सूर्य ग्रहण का प्रभाव ना रहे।
बनती है।
चौबीस
एल वन, हाँ, एल वन जो है आपका जो स्पेस है बेसिकली पृथ्वी और सूर्य के बीच में पाँच लैग्रेंजियन पॉइंट्स होते हैं, L one, L two, L three, L four, L five. तो इसमें जो एल वन है, L one, L two, L three एक लाइन में है और जो L, L four, L five जो है वो सिक्सटी डिग्री अपार्ट है। तो ये वो जगह होती है जहाँ पे, जिसको कि हम कह सकते हैं कि स्पेस का स्टेशन है एक तरह से, जहाँ पे आप जो है कोई वस्तु रख देंगे तो वो उसी स्थान पे बनी रहे, स्थिर रहेगी वहाँ पे।
स्थिर रहेगी वो,
तो यहाँ पे हमारा ईंधन का खर्चा कम होगा, उस जगह पे रह के हम पूरा सन का मॉनिटर कर पाएँगे। तो सन का जो एटमॉस्फेयर है, वो जो कोरोना है, उसी में सारी एक्टिविटीज होती हैं, उसी में सारे जो आपके एक्सप्लोजन्स होते हैं। हमको इतना शांत सन दिखता है लेकिन उसके अंदर लगातार झंझावात चल रहा है, उसके अंदर लगातार सोलर फ्लेयर्स निकल रही हैं, प्रोमिनेंसेस निकल रहे हैं, कोरोनल मास इजेक्शन होता है जो कि बहुत ही हार्मफुल होता है, बहुत सारा प्लाज्मा एक साथ लेके निकलता है और अगर ये अर्थ की तरफ होता है तब बहुत नुकसानदेह होता है, क्योंकि हमारे सैटेलाइट्स को नुकसान पहुंचाता है, हमारे स्पेस स्टेशन को नुकसान पहुंचाता है।
बहुत नुकसान है।
इवन क्वारंटाइन इवेंट सभी जानते हैं कि उसमें तो पावर ग्रिड फेलियर हो गया था।
बिल्कुल सही करिए। अगर सौर जो हवाएँ हैं वो लगातार अगर बढ़ती रही तो आप समझ सकते हैं कि वहां के जो चीजें हैं वहां कितने नुकसान होगा और खासतौर से उसका प्रभाव मोबाइल बंद हो सकता है, जीपीएस बंद हो, बंद हो सकता है, हवाई सेवाएं बंद हो सकती हैं, आप पावर ऊर्जा की बात करें उस पर भी कहीं नहीं कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ सकता है।
जी जी।
लेकिन जब हम लगातार अंतरिक्ष में हिंदुस्तान के बढ़ते कदमों की बात करें, खासतौर से 2014 के बाद से एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा, तो कुछ तस्वीरें जरूर हम आप सभी को दिखाना चाहेंगे और ये समझाना चाहेंगे कि आखिर सिर्फ जमीन के डेवलपमेंट की बात नहीं हो रही है, यहां अब अंतरिक्ष में भी हिंदुस्तान जो है अपना तिरंगा फहरा रहा है। तो उन तस्वीरों को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से लगातार जो वैज्ञानिक है उनका हौसला बढ़ाया गया है, लगातार उनके मनोबल को बढ़ाया गया है। उनके जो इसरो की बात करें तो इसरो को पूरे देश से जोड़ा गया है, लोगों को जोड़ा गया है। और ये आप वो तस्वीरें देख सकते हैं जब चंद्रयान टू असफल हुआ था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे थे, हौसला अफजाई किया था और प्रधानमंत्री ने कहा भी था कि यही असफलता आपको सफलता दिलाएगी, क्योंकि असफलता से जो कमियां हैं आप उनसे सीखते। और लगातार इसरो के चेयरमैन सोमनाथ भी कहते रहे कि चंद्रयान टू में जो असफलता रही, जो कमियां रही हैं, उनको हमने चंद्रयान थ्री में पूरा किया और यही रहा उसका जो परिणाम निकल के आया है। चंद्रयान थ्री की सफल लैंडिंग, साउथ पोल पर सफल लैंडिंग और हिंदुस्तान का विश्व में पहला स्थान, पहला ऐसा वो देश बना जो साउथ पोल पर उसने लैंड कराया। अलका जी, जब हम सौर मिशन की बात करते हैं, खासतौर से वहां पर जो शक्तिशाली हवाएं चल रही हैं, सौर तूफान जो चल रहे हैं, उनकी जानकारी जब निकल के आएगी तो कितना बड़ा हम मददगार हो सकता है खासतौर से देश के लिए या पूरे विश्व के लिए?
देखिए, सन का जो एटमॉस्फेयर है ये अभी तक इसके बारे में पूर्ण पूर्ण रूप से हमें बहुत जानकारियां नहीं है। तो इसको एक्सप्लोर करना, क्योंकि कोरोना है उसका टेम्परेचर, फोटोस्फीयर का टेम्परेचर जो हम लोग सरफेस देखते हैं करीब 6000 डिग्री केल्विन होता है।
ठीक है,
उसके बाद टेम्परेचर कम होता है क्रोमोस्फीयर में, लेकिन ट्रांजिशन जोन से टेम्परेचर फिर बढ़ने लगता है और कोरोना में टेम्परेचर टेन पावर सिक्स के ऑर्डर का हो जाता है।
ठीक है,
तो वहाँ पे जो जितने आपके जो ये हमने आपको बताया कि सोलर फ्लेयर्स निकलती हैं, कोरोनल सीएमईज निकलते हैं, कोरोनल मास इजेक्शन एक क्लाउड होता है, प्लाज्मा और मैग्नेटिक फील्ड लेके बाहर निकलता है, ये हमारे सैटेलाइट्स को नुकसान पहुंचा सकता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो ये किस तरह से ये अगर अर्थ की तरफ आता है तो इनको हम किस तरह से क्या उसमें क्रियाएं हो रही हैं जिसकी वजह से ये हो रहा है और किस तरह से हम अपने जो हमारे अर्थ का मैग्नेटोस्फीयर है कैसे उसको हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, तो ये सारी जानकारियां देंगी।
ठीक है, प्रोटेक्ट कर सकते हैं।
तो ये जो मैंने इंस्ट्रूमेंट की बात की कि वी एल सी जी जो इंस्ट्रूमेंट है सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो क्या करने वाला है कि वो वहां पे आर्टिफिशियल एक तरह से ब्लॉकेज करेगा सन की जो ब्रिलियंट सरफेस है और उससे हमको कोरोना दिखेगा। तो कोरोना की जो बड़ी स्टडी जो हमारे लिए मिस्ट्री है उसको एक्सप्लोर करेगा, क्योंकि सारे जो झंझावात, एक्सप्लोजन, ब्लास्टिंग सब हो रही है वो सब उसी रीजन में हो रही है।
सैटेलाइट सुरक्षित है तो लोगों के जीवन में कितना बदलाव देखती हैं कि जब जानकारियां इकट्ठा होंगी, जब डेटा आएंगे, जब इंफॉर्मेशन वहां से निकल के आएगा, तो आपको लगता है कि लोगों की लाइफ में एक बड़ा बदलाव आएगा?
देखिए, एक जनरल आदमी के अंदर तो बहुत ही उत्साह है, क्योंकि वो सन के बारे में ऐसे इतना ही बहुत कुछ नहीं जानता, थोड़ा बहुत जानता है कि हाँ ये ऐसा है, ऐसा है, आग का गोला है, सब कुछ है, लेकिन उसका एटमॉस्फेयर जो स्पेसिफिक लोग पढ़ते हैं, सोलर साइंटिस्ट होते हैं, वो देखते हैं।
कुछ जानता नहीं, बड़ा
लेकिन अगर हम वैज्ञानिकों की बात करें तो ये जो सात पेलोड हैं ये इतनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने वाले हैं।
इंपॉर्टेंट है।
सॉफ्ट एक्सरे में स्टडी करेंगे, हार्ड एक्सरे में स्टडी करेंगे, इनके फोटोग्राफ्स होंगे, सन की जो फ्लेयर्स निकलते हैं इसका मैग्नेटोस्फीयर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, किस तरह से ये हमारा कोरोना के ऊपर की स्टडी करेंगे जो कि मिस्ट्री है। स्पिक्यूल्स होते हैं सोलर सरफेस पे, बहुत से सन स्पॉट्स होते हैं, और चांस की बात है कि 2025 में मैक्सिमा हो रहा है, तो हमको जितने सन स्पॉट्स मैक्सिमम होंगे तो मैक्सिमम सन की एक्टिविटी, मतलब सन की एक्टिविटी पीक पे होगी। ग्यारह साढ़े ग्यारह साल की साइकिल होती है, उसमें मैक्स पीक जो है 2025 में हमको मिलेगी, तो उसमें मैक्सिमम जितने डिस्टर्बेंसेस सन की सरफेस पे होने होंगे वो हमको मिलेंगे, तो हमको मैक्सिमम इंफॉर्मेशन हमको डाटा मिलेंगे, तो साइंटिफिक कम्युनिटी में तो बेहद उत्साह है इस मिशन को लेकर।
बिल्कुल बिल्कुल बेहद उत्साह, और सिर्फ वैज्ञानिकों में नहीं, खासतौर से बात की जाए हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान से बाहर भी सबकी जो नजरें हैं अब वो इसरो पर हैं। और घड़ी की सुई जैसे जैसे बढ़ती जा रही है, ग्यारह बजकर पचास मिनट का वो बड़ा समय होगा। आप अपनी स्क्रीन पर एक बार फिर देख सकते हैं कि सूरज गर्मी को अगर हम समझने की कोशिश करें तो फोटोस्फीयर, आप ये लगातार ये जो परत है, लगातार जो छह परत होती है सूर्य के, सूरज के आसपास, क्रोमोस्फीयर चार से छह हजार डिग्री सेल्सियस, आप समझ सकते हैं कितना उसका तापमान है, कितना वो गर्म है। कोरोना दस से बीस लाख डिग्री सेल्सियस। तो अब इसीलिए सूर्य पर पहुंचना, वहां से जानकारी इकट्ठा करना कितना कहा जा सकता है कि बहुत बड़ी चुनौती है। कोर की बात करें तो तापमान लगभग डेढ़ करोड़ डिग्री सेल्सियस, उम्मीद और कल्पना से बहुत दूर इसकी गर्मी, और शायद इसीलिए लगातार जो देश हैं वहाँ पर सूरज से जानकारी एकत्रित करने के लिए लालायित रहें और अलग-अलग मिशन भी भेजते रहें। हिंदुस्तान चौथा बड़ा देश बनने वाला है। तो सूरज को गर्मी को जानिए, सूरज के कुल छह जोन, छह बड़ी परतें हैं। कन्वेक्शन जोन जो 20 लाख डिग्री सेल्सियस है, तो ये वो गर्मी है और यहाँ से जो सौर हवाएँ निकलती है, जो सौर शक्तिशाली तूफान निकलते हैं, जो लपटें निकलती हैं, इनकी ही जानकारी जो है सबसे बेहद महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि उनका प्रभाव पृथ्वी पर भी पड़ता है, ओजोन परत पर पड़ता है, स्पेस वेदर परिवर्तन परिवर्तन होता है और उसका असर जो जब हम मौसम में परिवर्तन की बात करें, मौसम चक्र में बदलाव की बात करते हैं, तो ये जो अंतरिक्ष में जो घटनाएँ घटती हैं उसका असर कहीं ना कहीं पृथ्वी पर भी देखने को मिलता है। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से वहाँ का जो तापमान है, वहाँ की जो गर्मी है, वो यही सबसे बड़ी चुनौती रही और इसीलिए वैज्ञानिकों के मन में सवाल भी रहा था कि आखिर वहाँ से जानकारी कैसे इकट्ठा की जाए। अलका जी कुछ कह रहे थे आप? जी
हाँ, मैं यही बता रही थी कि ये जो हम हम स्पेस वेदर को जो हम एक्सप्लोर करने वाले हैं, तो इससे जो है बहुत से डाटा हमारे सामने आने, आने वाले हैं। हम सॉफ्ट एक्सरेज रीजन में भी स्टडी करेंगे। हमारा एक पेलोड है, एक पेलोड हमारा जो है वो हार्ड एक्सरे रीजन में इसको एक्सप्लोर करेगा। फोटोग्राफ्स होंगे इसके।
अलका, मैं आपको रखना चाहिए एक बड़ी खबर आई, आज लॉन्च होगा देश का पहला सूर्य मिशन, सौर मिशन। ग्यारह बजकर पचास मिनट पर लॉन्च हो जाएगा Aditya-L1 लॉन्च होने में अब सिर्फ 50 मिनट बाकी हैं। धड़कनें जो हैं वो लगातार बढ़ती जा रही हैं। हम लगातार तस्वीरें भी देख रहे हैं कि लोग पूजा अर्चना प्रार्थनाएँ भी कर रहे हैं। श्रीहरिकोटा से सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर लॉन्च होगा Aditya-L1। तो आपको ब्रेकिंग न्यूज के माध्यम से लगातार बता रहे कि कैसे जो समय है वो नजदीक आता जा रहा है और जैसे ही लॉन्च होगा चौथा बड़ा देश, जर्मनी की बात करें या नासा की बात, अमेरिका की बात करें या फिर यूरोपियन देश की बात करें, चौथा बड़ा देश हो जाएगा जो सूर्य की, की से जुड़ी जो जानकारी है वो पृथ्वी तक भेजेगा। और सिर्फ हिंदुस्तान के नहीं पूरे विश्व की वो जान, विश्व के लिए वो जानकारी बेहद महत्वपूर्ण हो जाएगी। तो अब से कुछ ही क्षण बाद जो है वो Aditya-L1 जो है सौर मिशन, भारत का पहला सौर मिशन है, वो लॉन्च कर दिया जाएगा और वहाँ से एकत्रित हुई जानकारी पूरे मानवीय जगत के लिए, पूरे पृथ्वी के लिए बड़ी मददगार होगी। और इसीलिए लगातार अंतरिक्ष क्षेत्र में हिंदुस्तान अपनी उपलब्धियों की जो फेहरिस्त है, जो लिस्ट है, वो मजबूत करता जा रहा है। कुछ दिन पहले, आज से 10 दिन पहले हमने चंद्रयान थ्री की सफलता देखी और आज की तारीख एक बार फिर स्पेस फील्ड में लगातार मजबूती के साथ स्वर्णिम अक्षरों में लिखने के लिए तैयार है। और अंतरिक्ष की अर्थव्यवस्था की बात करें तो हिंदुस्तान की जो अंतरिक्ष की अर्थव्यवस्था है वो 600 अरब डॉलर के आसपास पहुँच चुकी है। इसीलिए लगातार वहाँ पर भी असीम संभावनाएँ उभर कर सामने है। 2017 में हमने देखा कि वहाँ पर निजी भागीदारी को भी बढ़ावा दिया गया। एक बार फिर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो सात पेलोड हैं वो किस तरीके से काम करेंगे।
वीएलसी पेलोड सूर्य की एचडी तस्वीर लेगा। तो कुल सात पेलोड है जो लगातार ये सारी जानकारी पाँच साल तक सारी जानकारी देंगे। एस यू I T suite सूर्य की अल्ट्रावायलेट तस्वीरों को कैद करेगा। हाई डेफिनेशन की जो फोटोज है वो यहाँ पर भेजेगा और लगातार वो जानकारी काम आएँगी। कुल सात पेलोड। एस्पेक्ट्स की बात करें तो दो पेलोड एक साथ मिलकर काम करेंगे, तापमान की जानकारी देंगे और जो वहाँ पर शक्तिशाली सौर हवाएँ चल रही हैं उनकी जानकारी देंगे। सूर्य की हवाओं के प्रोटॉन्स और अल्फा पार्टिकल का भी अध्ययन करेंगे। और ये जो Aditya-L1 है पाँच साल तक वहीं एल वन वहाँ जो, जो पॉइंट है वहाँ पर रहेगा। पापा सूर्य की गर्म हवाओं में मौजूद इलेक्ट्रॉन्स और भारी आयन का रिसर्च करेगा, क्योंकि वहाँ पर जो गर्म हवाएँ हैं वो किस तरीके से प्रभावी हो सकती है, किस तरह से पृथ्वी को प्रभावित करती है, ओजोन परत को प्रभावित करती है, वेदर को प्रभावित करती है, उसकी जानकारी देगा। सोलेक्स सूर्य के एक्सरे और उसके, उसकी, उसकी जानकारी एकत्रित करेगा। सौर लहरों की हाई एनर्जी एक्सरे का अध्ययन करेगा। तो लगातार वो तस्वीरें आप देख सकते हैं कि ये जो सात पेलोड है बेहद महत्वपूर्ण है और यही सात पेलोड Aditya-L1 में हैं और वहाँ पर जब पहुँचेंगे वहाँ से एक एक परत दर परत सा सूरज की जानकारी, सूरज की गर्मी की जानकारी वो दिखाते रहेंगे। तो इसीलिए आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। तो कुछ और तस्वीरों पर हम एक बार नजर डाल लेते हैं इसके साथ साथ कि लगातार, क्योंकि कुछ और तस्वीरें आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर कि पूरा हिंदुस्तान जो है वो इस समय सिर्फ इसरो की तरफ नजर टकटकी लगाए देख रहा है, सफलता की कामना कर रहा है। ये वो बच्चे हैं जो आने वाले देश का भविष्य कहे जाते हैं, स्कूलों से जुड़े हैं और इसीलिए आप देख सकते हैं कि उनके वो कितने उत्साहित हैं, उनको वो भी चाहते हैं, वो भी इस पल का गवाह साक्षी बनना चाहते हैं। और इसीलिए इसरो ने भी काफी कुछ तैयारी कर रखी है, वेबसाइट के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, दूरदर्शन भी अपने अलग-अलग चैनलों के माध्यम से लाइव प्रसारण करेगा। लोगों के जो रिएक्शंस है वो लगातार अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। सूर्ययान की लॉन्चिंग देखने श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर पहुँचे स्कूली बच्चे। तो ये उन छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, जो युवा हैं, बच्चे, उनको भागीदार इस पल का साक्षी बनाया जा रहा है कि ताकि वो इस दिन को याद रख सके कि नहीं आज की तारीख। एक और बड़ी खबर आपके सामने, मिशन Aditya-L1 के लॉन्च होने से पहले एक बड़ा बयान आया है, क्योंकि अब से कुछ ही देर बाद जो Aditya-L1 है वो लॉन्च हो जाए, लॉन्च किया जाएगा। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा यानी कि जेपी नड्डा ने एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत ने बड़ी लंबी छलांग लगाई है। नौ साल पहले यह कल्पना करना मुश्किल था कि अंतरिक्ष में साउथ पोल पर चंद्रयान लॉन्च किया जाएगा, सूर्य की तरफ मिशन भेजा जाएगा, गगनयान पर बात की जाएगी, शुक्र पर बात की जाएगी। मिशन चंद्रयान थ्री के बाद आज मिशन Aditya-L1 की बारी है। तो ये जगत प्रकाश नड्डा यानी कि बीजेपी, एक बार सुन लेते हैं कि बीजेपी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा है, उन्होंने इस मिशन को लेकर, इस मिशन की सफलता को लेकर और अंतरिक्ष में बढ़ते हुए भारत के कदमों को लेकर क्या कुछ कहा है।
आज भारत चंद्रयान के माध्यम से चंद्रमा पर, दक्षिणी ध्रुव पर पहला हमारा चंद्रयान उतरने वाला दुनिया का पहला है, इस बात को भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। आज एल वन लॉन्च हुआ, आदित्य एल वन सूर्य की स्टडी करने के लिए जाएगा। आप सोचिए, कभी नौ साल पहले आप ये कल्पना कर सकते थे? नौ साल पहले जब मैं टू जी बोलता था तो आपके दिमाग में दूसरी तस्वीर आती थी।
तो आपने जेपी नड्डा को सुना, उन्होंने कहा कि भारत के जो है अंतरिक्ष में बढ़ते हुए कदम है और 2014 के बाद से ये देखा गया है कि स्पेस को लेकर, अंतरिक्ष को लेकर, इसरो को लेकर सरकार बड़ी मुखर रही है। लगातार वैज्ञानिकों का हौसला अफजाई किया गया है, अलग-अलग मिशन की शुरुआत की गई और उसी का परिणाम रहा है कि अब पूरा विश्व जो है हिंदुस्तान को स्पेस सुपर पावर के रूप में देखने लगा। हिंदुस्तान जो है वो विकसित उन राष्ट्रों के बराबर खड़ा हो गया है, कदम से कदम ताल मिला रहा है जो कभी अपने आप को अंतरिक्ष के क्षेत्र में महारथी मानते थे, लेकिन अब हिंदुस्तान भी वहां पहुंच चुका है। हमारे संवाददाता रामेंद्र सिंह ने क्या कुछ लोगों से बात की है, क्या उनकी प्रतिक्रिया रही है, एक बार वो सुन लेते हैं, क्योंकि आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है और सब इस, अ, सफलता के साक्षी बनना चाहते हैं। तो क्या कुछ लोगों ने कहा, एक बार हम सुन लेते हैं।
एक सप्ताह पहले भारत ने चांद पर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई और एक सप्ताह बाद हमारा जो सफ़र है, जो देश का सफ़र है, वो सूर्य की तरफ चल पड़ा है। थोड़ी देर बाद आदित्य एल वन प्रक्षेपित किया जाएगा। क्या चीज़ें निकल करके आएंगी, उससे क्या उपलब्धियां हासिल होंगी, क्या रिसर्च होगा। हम केंद्रीय विद्यालय गोमती नगर में हैं, जहां हमारे साथ बच्चे हैं, अध्यापक हैं, जानते हैं कि इस उपलब्धियों को वो किस तरह देखते हैं। कैसे देखते हो बेटा इस उपलब्धि को?
सर, एस्ट्रोलॉजी में ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी जो हमारी इसरो है, उसने जैसे अभी कुछ टाइम पहले ही चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया था और उसकी स्मूथ, बहुत स्मूथ लैंडिंग हुई और उसके वजह से जो इंडिया का बहुत नाम रोशन हुआ, उसकी तरह ये भी एक बहुत ज़्यादा अच्छा मिशन है जिसकी वजह से, अ, क्योंकि ये एक वन थाउजेंड माइल्स की दूरी पे ही रहेगा सन से, तो हम सन के बारे में और स्टडी कर पाएंगे, उसकी और क्लियर इमेज पा पाएंगे और जो हमारी जो जिज्ञासा है, क्यूरियोसिटी है हमारे अंदर कि उसके बारे में और जानें, हम एस्ट्रोलॉजी के बारे में हम और पढ़ें और जानें और एक्सप्लोर करें, इसके लिए ये एक बहुत बड़ा स्टेप है। और मुझे लगता है कि आगे चल के जो, अ, अभी नासा जैसे इसरो ने यंग साइंटिस्ट, अ, करके भी एक प्रोग्राम स्टार्ट किया था, उसमें भी बच्चों का बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर, अ, पार्टिसिपेशन रहेगा और बहुत आगे तक हम लोग ट्राई करेंगे कि हम और डिस्कवर कर पाएँ।
इंडियन साइंटिस्ट हमेशा से स्टार्टिंग से हमने देखा है कि वो एक एफिशिएंट और कॉस्ट इफेक्टिव वे में अपने मिशंस रखते हैं। तो आदित्य एल वन भी इंडिया के लिए कॉस्ट एफिशिएंट मिशन रहेगा और I wish हमारा ये मिशन सक्सेसफुल रहे।
Aditya-L1 जो है वो तीन लेयर्स स्टडी करेगा सन सोलर ऑर्बिट की, that is the troposphere, chromosphere and corona layers. तो ये सब के इस इनकी स्टडीज से हमारे हम अपने अर्थ सैटेलाइट्स को बचा सकते हैं फॉर फ्रॉम ब्लैकआउट्स एंड जो आगे आने प्रेडिक्टेड सोलर डिजास्टर्स हैं उनको भी प्रिवेंट कर सकते हैं।
आदित्य एल वन के अध्ययन से हमें सूर्य के बारे में पता लगेगा और जिस हिसाब से अंतर्राष्ट्रीय मिशंस की अपेक्षा हम कॉस्ट इफेक्टिव मिशन अपना लगा रहे हैं, वो चीज़ें हमारे सामने प्रकट होंगी और भारत उत्तरोत्तर विकास करता रहे।
इस प्रकार के मिशन एक मार्ग प्रशस्त करेंगे और हमारे वैज्ञानिक विज्ञान में अभिरुचि विकसित करेंगे और विशेषकर स्पेस की जो होड़ लगी है उसमें हम सस्टेनेबल वे में कल्याणकारी विज्ञान के रूप में अपने देश के नाम को रोशन करेंगे।
ये मानवता के लिए भी ज़रूरी है, विज्ञान के लिए भी ज़रूरी है और ऐसे मिशंस के बाद भारत की जो धाक दुनिया में बढ़ती है उसके लिए भी ज़रूरी है कि भारत अपने पैरों पर खड़ा हो रहा है, चाहे विज्ञान हो चाहे बाकी चीज़ें हों, तो दुनिया में भारत की एक अलग पहचान बनती है। रामजी वाजपेयी के साथ रामेंद्र सिंह, डीडी न्यूज़, लखनऊ।
तो आपने सुना कि ये वो छात्र हैं जो आने वाले दिनों में, इसमें से बहुत से ऐसे छात्र, बहुत से ऐसे युवा होंगे जो स्पेस में सेंटर पर काम करना चाहेंगे, अंतरिक्ष के क्षेत्र में काम करना चाहेंगे, अपने भविष्य को आगे बढ़ाना चाहेंगे। और इसीलिए 2017 से ही भारत सरकार ने स्पेस को लेकर जो निजी भागीदारी है उसको ओपन किया था, खोला था। मकसद ही था कि इसमें भी अर्थव्यवस्था को बढ़ाया जाए, इसमें भी संभावनाएं उभर कर आगे निकल गए और इसीलिए स्पेस से जुड़े लगभग डेढ़ सौ से ज्यादा स्टार्टअप भी शुरुआत किए गए थे, युवाओं को जोड़ा गया गया था। लेकिन कुछ और चीजों पर नजर डाल लेते कि लगातार, क्योंकि आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है और हर एक जानकारी बेहद महत्वपूर्ण है। क्या सूरज की गर्मी से पिघल नहीं जाएगा सूर्ययान? सूरज से चौदह करोड़ पचासी, चौदह करोड़ पचासी लाख किलोमीटर दूर रहेगा आदित्य एल वन। पंद्रह लाख का सफर तय करेगा जमीन से, लेकिन सूरज से दूरी की बात करें तो वहां से चौदह करोड़ पचासी लाख किलोमीटर नीचे रहेगा। आदित्य एल वन सूरज से सुरक्षित दूरी पर है, गर्मी तो होगी लेकिन सूर्ययान जो है वो खराब नहीं होगा। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और जानकारी भी बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि जब फोटोस्फीयर का तापमान 5500 डिग्री सेल्सियस होता है तो L1 इससे भी दूर स्थित है, यानी कि किसी भी तरीके से आदित्य L1 को तापमान, वहां की जो गर्मी है, सूरज की गर्मी, उससे नुकसान नहीं होगा। और इसीलिए L1 वो जगह चुनी गई है जहां से पृथ्वी की जो कहा जा सकता है गुरुत्वाकर्षण है वहां पर खत्म होती है, लेकिन सूरज की शुरू होती है। तो वो जो ऐसी जगह है जहां पर कोई भी पिंड स्थिर रहता है। फोटोस्फीयर का तापमान 5500 डिग्री सेल्सियस होता है, L1 इससे भी दूर स्थित है और इसीलिए ये पूरी तैयारी की गई और इसीलिए आज का जो दिन है वो बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। एक और बड़ी खबर आपकी स्क्रीन पर, पहला सूर्य मिशन का काउंटडाउन शुरू हो चुका है, यानी कि घड़ी को जो सुई है वो धीरे-धीरे ग्यारह बजकर पचास मिनट की तरफ आगे बढ़ रही और अब सिर्फ मात्र 40 मिनट बाकी रह गए हैं। सबकी निगाहें, पूरे देश की निगाहें, पूरे विश्व की निगाहें अब उस घड़ी की तरफ टिक गई हैं जहां पर ग्यारह बजकर पचास मिनट जैसे ही बजता है वैसे ही जो काउंटडाउन है वैसे ही वो शुरू हो जाएगा और आदित्य एल वन लॉन्च कर दिया जाएगा। तो लगातार सबकी निगाहें, सबकी धड़कनें बढ़ती जा रही हैं और पूरा देश जो है आज प्रार्थना कर रहा है कि आदित्य एल वन भी कीर्तिमान स्थापित करे। आदित्य एल वन भी चार महीने के सफर के बाद उस पॉइंट पर पहुंच सके जो एल वन है, वहां पर पहुंच के पांच साल तक रुक सके और वहां से जो जानकारियां हैं वो एकत्रित कर सके। एक हमारे साथ एक और खास मेहमान है, सीएम नौटियाल जी हैं, जाने माने वैज्ञानिक है। सीएम नौटियाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। क्या कुछ सबसे पहले हम आदित्य एल वन को समझना चाहेंगे और उस जगह को समझना चाहेंगे कि वो जगह क्यों चुनी गई है, क्योंकि जमीन से, क्योंकि जब हम आदित्य एल वन की बात करें तो पांच उसमें बांटा गया है, L one, L two, L three, L four, L five. L one ही क्यों चुना गया?
जी, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने सुधीर जी। ये जो L one, L two, L three, L four, five points हैं, इनको लैग्रेंजे पॉइंट्स या लैग्रेंजियन पॉइंट्स कहा जाता है। अब सत्रह सौ बहत्तर के आसपास एक इटालियन फ्रेंच विज्ञानी ने इसकी गणना की थी, उन्हीं के नाम पर इसको रखा गया लैग्रेंजे पॉइंट।
जी, उन्हीं के नाम पे।
सूरज के और पृथ्वी के बीच में एक बिंदु है एल वन। इस पर सूर्य का गुरुत्वाकर्षण भी लगता है, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण भी लगता है। ये एक बिंदु ऐसा है जहां पे बहुत अच्छा स्टेबल पॉइंट हमें मिलता है, एक स्थिर बिंदु मिलता है।
जी,
जो L4 और L5 हैं वो कहीं ज़्यादा स्थिर पॉइंट्स होते, लेकिन वहां से उतना अच्छा व्यू और अनइंटरप्टेड व्यू हमें हमेशा सूरज का नहीं मिलता, इसलिए हम उनको, उनके बारे में नहीं सोचते।
नहीं मिलता, हाँ
L1 की खूबी ये है कि यहाँ पर स्थिर तो रहेगा, उतना अच्छा नहीं जितना L4 और L5 पर, लेकिन हर तेईस दिन के बाद इसमें यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन लगाना पड़ता है।
ठीक है,
और ये पॉइंट्स जिन पर स्थिरता होती है वहाँ पर ऊर्जा खर्च नहीं करनी पड़ती या बहुत कम ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है। तो L1 के केस में थोड़ी ऊर्जा खर्च होगी, L1, L4 और L5 इस हिसाब से बेहतर होते, लेकिन व्यू की दृष्टि से हमने L1 को प्रेफर किया है।
हम्म, बिल्कुल। एक चीज और मैं आपसे समझना चाहूंगा कि क्या आपको लगता है कि मतलब क्योंकि गर्मी बहुत है, तपिश बहुत है, तापमान बहुत है, क्या इसकी भी सुरक्षा के ध्यान दिए गए, क्या उसकी तपिश से भी कुछ प्रभावित हो, हो सकता है आदित्य एल वन?
प्रभावित नहीं होगा। आप अगर देखें, जब भी हमारा कोई मिसाइल या कोई अंतरिक्ष यान इस वातावरण में से होकर जाता है तो घर्षण या फ्रिक्शन के कारण उसकी बाहरी सतह पर बहुत गर्मी प्रोड्यूस होती है और तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अभी भी अगर हम देखें जो पार्कर स्पेस प्रोब है, वो हमसे, हमारी तुलना में सूरज के खैर ज़्यादा पास है, पर उसकी सतह पर तापमान करीब 800 डिग्री सेल्सियस का है।
जी
तो ये जो इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं, ये जो स्पेसक्राफ्ट्स बनाए जाते हैं, उनमें जिन एलॉयज़ का, जिन मटेरियल्स का उपयोग किया जाता है, उनकी टेस्टिंग होती है कि जो तापमान संभावित है उन जगहों पर, वहाँ पर वो आ, जो है बहुत अच्छी तरह से उसको सस्टेन कर सके, उनका कोई नुकसान ना हो।
ठीक है, बिल्कुल नुकसान हो, इसीलिए वो डिजाइन ऐसा किया गया है कि जो तपिश है, जो गर्मी है, उससे नुकसान न हो। लेकिन हमारी संवाददाता दुर्गा शर्मा ने भी एक वैज्ञानिक से बात की, वो क्या कुछ बता रहे हैं, क्योंकि आज का दिन जो बेहद महत्वपूर्ण और सब हर व्यक्ति जानना चाहता है सूरज के बारे में और इस P S L V C fifty seven के बारे में, और इसरो ने क्या कुछ तैयारी की है, कैसे तैयारी की है, कैसे डिजाइन किया है, हर कोई जानना चाहता है। एक बार सुन लेते हैं।
चाँद पर जय के बाद अब सूर्य पर विजय की बारी है और इसकी उल्टी गिनती भी शुरू हो चुकी है। हम इस समय लखनऊ के नक्षत्रशाला में हैं और यहाँ पर जिस तरह से हमें चंद्रयान तीन के समय में उत्साह नजर आया था, कुछ वैसी ही उमंग की लहर आज भी है और सुबह से यहाँ पर तैयारी हो रही है। हमारे साथ यहाँ उत्तर प्रदेश एस्ट्रोनॉट क्लब के सदस्य भी हैं जिन्होंने यहाँ पर दूरबीन की व्यवस्था की है और ये सुबह से इस क्षण को देखने के लिए उत्साहित हैं। हम इनसे जानेंगे कि क्या कुछ इनकी तरफ से तैयारी की गई है।
मैम, जैसा हम लोग जानते हैं आज आदित्य एल वन लॉन्च होने वाला है, तो सूर्य की स्टडी के लिए हमने यहाँ टेलीस्कोप लगाया है। इसकी मदद से हम सूर्य में उठने वाले स्पॉट को, सोलर फ्लेयर्स को देख सकते हैं और जो भी देखने आएगा वो अपनी आँखों से, क्योंकि सन को हम डायरेक्ट नहीं देख सकते, तो हम टेलीस्कोप के थ्रू उसको देख के उसकी प्रॉपर्टीज़ जो भी है उनके बारे में जान सकते हैं।
पहले चंद्रयान थ्री और अब आदित्य एल वन, क्या कहेंगे?
देखिए, चंद्रयान थ्री एक कामयाब मिशन रहा है चंद्रयान थ्री में, और चंद्रयान टू में भी था, जिससे कि हमने सीखते हुए आगे बढ़ा। और ये जो Aditya L, Aditya one mission है, ये जो हम सूरज की जो सोलार वेव है उनको अध्ययन करने के लिए, उसके मैग्नेटिक फील्ड से क्या असर आता है पृथ्वी में, उसको देखने के लिए, और नॉर्थ पोल और साउथ पोल में जो पृथ्वी में अरोरा देखते हैं उनके ऊपर क्या असर आता है, और जो, जो पृथ्वी के एटमोसफेयर है क्या चीज़ उससे असर होगा, इसको अध्ययन करने के लिए हम जो लारेंज वन पोजीशन है उस पर आदित्य वन को हम स्थापित करने के लिए आज प्रक्षेपण करने वाले हैं पूरे इंडिया से।
भारत अंतरिक्ष की दुनिया में अगुवा नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, जैसे आज देखा जाए तो एशिया में पहला देश इंडिया बन जाएगा, यहाँ तक कि ब्रिक्स कंट्रीज में भी इंडिया इकलौता देश होगा जिसने सन को स्टडी करने के लिए कोई मिशन भेजा है। अब तक सिर्फ नासा ने मिशन भेजा है और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने मिशन भेजा है। चाइना और रशिया जैसी बड़ी स्पेस पावर इकोनॉमीज ने भी अब तक सन को स्टडी करने के लिए कोई मिशन नहीं भेजा है। तो ये जो हमारा मिशन है ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा कि हम सन की स्टडी कर सके, सन पे कैसा एटमॉस्फेयर है, सन पे जैसे भी आ, मेरे आ, साथी ने बताया कि जो सोलर फ्लेयर्स हैं वो आती हैं जो कि अर्थ के एटमॉस्फेयर को इफेक्ट करती हैं। साथ ही मैं आपको बताऊं तो 1989 में एक ब्लैकआउट इवेंट आया था जिसकी वजह से उस एरिया की जो पूरी पावर ग्रिड थी वो फेल हो गई थी। जब हमने अध्ययन किया तो हमें पता चला ये सन की वजह से हुआ है। तो अगर सन को एक सैटेलाइट हमारी हमेशा ऑब्जर्व करेगी तो हमें पता रहेगा कि कब ऐसी चीज़ आ रही है, तो जो हम अपनी सैटेलाइट है, पावर ग्रिड है, उन सबको सेफ मोड में डाल सकते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण मिशन है।
अपने वैज्ञानिकों को शुभकामनाएं देने के लिए एक स्वर में आप लोग क्या कहेंगे?
जय हिंद।
जय हिंद।
जय हिंद का नारा है और यहाँ पर एस्ट्रोनॉट क्लब के सदस्य उत्साहित हैं और अपने देश के वैज्ञानिकों को शुभकामनाएं प्रेषित कर रहे हैं। लखनऊ में कैमरा पर्सन विवेक कश्यप के साथ दुर्गा शर्मा, डीडी न्यूज़ लखनऊ।
तो लगातार शुभकामनाएं आ रही हैं, लगातार प्रार्थनाएं की जा रही हैं कि आदित्य एल वन जैसे ही ग्यारह बजकर पचास मिनट पर लॉन्च होगा वो सफल हो, और वैसे ही सफलता के बाद हिंदुस्तान जो है चौथा बड़ा देश बन जाएगा। अभी तक सूर्यान के जब बात करते थे, सौर मिशन की जानकारी की बात करते, सूरज की जानकारी की बात करते थे, तो ऑब्जर्वेटरी में लगी जो दूरबीन है उनके माध्यम से जानकारी एकत्रित होती थी, लेकिन वो वहां पर काफी चुनौतियां थी। ये पहली बार है कि 15 लाख किलोमीटर की दूरी तय करके वहां पर एल वन से वहां से जानकारी निकल करके सामने आएगी। सूर्यान को एल वन पॉइंट पर ही क्यों भेजा जाएगा? एल वन पॉइंट के चारों ओर की ऑर्बिट को हेलो कहते हैं, वहां पर ही रहकर जो है आदित्य एल वन जानकारी एकत्रित करेगा। और यह जो हेलो पॉइंट है वो वहां पर धरती का गुरुत्वाकर्षण है वो खत्म होता है और सूरज का गुरुत्वाकर्षण जो है वो शुरू होता है। एल वन पॉइंट पर सूर्य ग्रहण का असर नहीं पड़ता है। आदित्ययान बिना रुके लगातार 24 घंटे सूरज पर निगरानी रख सकता है। एल वन से रियल टाइम सोलर एक्टिविटीज और अंतरिक्ष के मौसम पर सीधे तौर पर नजर रखी जा सकेगी। स्पेस वेदर एक बड़ी जानकारी एकत्रित कर सकता है, इससे जुड़ी जो जानकारियां हैं वो बेहद महत्वपूर्ण हो सकती हैं। आदित्य को सूर्य और पृथ्वी के बीच हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा और वहीं पर यह जो है आदित्य एल वन पांच साल तक रहेगा और पांच साल तक लगातार जानकारी एकत्रित करता रहेगा। नौटियाल जी, कैसे देखते हैं कि जब हम स्पेस वेदर की बात करते हैं, जब मौसम में बड़े बदलाव की, खासतौर से वहां चलने वाली सौर हवाएं हैं, जो शक्तिशाली तूफान है, उनके, उनका अगर उनकी उनसे जुड़ी जो जानकारी निकल, निकल के आएगी, क्या उसका भी प्रभाव पृथ्वी पर पड़ेगा?
जो भी सूरज पर होता है उसका प्रभाव पृथ्वी पर पड़ता है। और अगर सूरज को देवता माना गया है तो उसके बहुत सारे कारण हैं। पृथ्वी पर अगर फसल पकती है वो सूरज के कारण, अगर यहाँ का पानी भाप बनकर ऊपर जाता है उससे बादल बनते हैं, वर्षा होती है, वो सूरज के कारण। लेकिन आज के समय में जब हम सैटेलाइट्स भेजते हैं, आज के समय में जब हमारा रेडियो कम्युनिकेशन है, ये सब के सब सूर्य पर होने वाली एक्टिविटीज से प्रभावित होते हैं। खासतौर पर जो 11 साल का हमारा सौर चक्र है या सोलर साइकिल है, उसमें जब 5-6 साल के आसपास पीक पर एक्टिविटी पहुंचती है तो हमेशा ये डर रहता है कि हमारा कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन हो सकता है, टूट सकता है। इसलिए सूरज के व्यवहार को समझना।
नौटियाल साहब, मैं आपको रोकना चाहूंगा। एक और बड़ी खबर आई, मिशन आदित्य एल वन लॉन्च होने में सिर्फ 30 मिनट बाकी रह गए हैं, यानी कि लगातार जो कड़ी की सुई है वो बढ़ती जा रही है। आदित्य एल वन का ग्यारह पचास मिनट, ग्यारह बजकर पचास मिनट पर श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपण होगा, लेकिन सिर्फ आधे घंटे से भी कम समय रह गया है और इसीलिए लगातार mission Aditya L one launch होने में 30 मिनट, मात्र 30 मिनट बाकी रह गए हैं आदित्य एल वन का, क्योंकि सबकी निगाहें इसरो पर, इसरो में बैठे जो वैज्ञानिक हैं उनको भी टकटकी लगाए उस घड़ी की तरफ देख रहे हैं। जैसे ही ग्यारह बजकर पचास मिनट होगा वैसे ही हिंदुस्तान के खाते में अंतरिक्ष, अंतरिक्ष के क्षेत्र में एक बड़ी उपलब्धि जुड़ जाएगी। क्या कुछ बड़ी बातें हैं वो भी एक बार हम देख लेते हैं फटाफट अंदाज में कि आखिर आज का दिन बेहद पीएसएलवी की 10 बड़ी बातों को अगर न, न, उस पर नजर डालें तो पीएसएलवी भारत का तीसरी पीढ़ी का प्रक्षेपण यान है, यानी कि इसरो को पीएसएलवी पर बड़ा भरोसा, उसका बहुत भरोसेमंद ये यान माना जा सकता है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये पहला भारतीय प्रक्षेपण यान है जिसमें लिक्विड स्टेज है और इसीलिए इसरो जो है जितने बड़े मिशन रहे हैं वो पीएसएलवी थ्री, पीएसएलवी के तहत ही उसने लॉन्च किए हैं। पहली उड़ान पीएसएलवी डी वन को 20 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को लॉन्च किया गया था और आज भी जो पीएसएलवी सी फिफ्टी सेवन के माध्यम से आदित्य एल वन को भेजा जाएगा। 15 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में अपने पहले सफल प्रक्षेपण के बाद पीएसएलवी भारत के लिए एक विश्वसनीय और बहुमुखी लॉन्च वाहन रॉकेट के रूप में, इसीलिए मैं लगातार कह रहा हूं कि इसरो को पीएसएलवी पर बड़ा भरोसा है। बड़े मिशन, मिशन जो हैं वो पीएसएलवी के थ्रू लॉन्च किए गए हैं। पीएसएलवी ने कई भारतीय 15 फरवरी 2017 को अपनी उनतालीसवीं उड़ान में पीएसएलवी ने 104 उपग्रहों को लॉन्च कर उस समय एक विश्व रिकॉर्ड बनाया था। आप इस खबर को देखिए और इस खबर से पहले इसमें समझने की जरूरत है कि ये वही भारत है, ये वही हिंदुस्तान है जब अपने उपग्रह भेजने के लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहता था, दूसरे देशों की मदद लेना, लेता था, लेकिन 104 उपग्रह लॉन्च करके हिंदुस्तान ने एक बड़ी उपलब्धि हासिल की। और आपको अब सीधे लिए चलते हैं इसरो, जहां पर अब से कुछ ही देर बाद देख, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह वहां पर मौजूद हैं। देश भर के जो बड़े वैज्ञानिक हैं इस गवाह, इस सफलता के साक्षी बनना चाहते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लगातार सबकी निगाहें और आप सीधे इसरो की तस्वीरें देख सकते हैं कि अब से बस कुछ ही देर बाद जो है आदित्य एल वन लॉन्च हो जाएगा और विश्व हिंदुस्तान जो है विश्व का चौथा बड़ा देश बन जाएगा, पहला एशियाई देश बन जाएगा। चीन जैसे जो सुपर पावर माने जाते हैं स्पेस में, वो भी पीछे रह जाएंगे। तो ये आप समझ सकते हैं कि हिंदुस्तान की उपलब्धि है। ये जो चेहरे हैं आप देख सकते हैं कि अथक मेहनत, लगातार प्रयास जो है वो आपको साफ नजर आएगी और उसी का परिणाम है कि आज की तारीख बेहद महत्वपूर्ण हो जाएगी। ये वो कुछ आ, वीडियोस भी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि कैसे इसरो ने क्या कुछ तैयारी की थी, कि एक एक कड़ी जुड़ती गई और आज वो तारीख, वो पल, वो क्षण पहुंचने के कगार पर है जब हिंदुस्तान जो है अंतरिक्ष के क्षेत्र में एक नया अध्याय लिखेगा और उस अध्याय में हिंदुस्तान का जो नाम है वो स्वर्णिम अक्षरों से लिखा जाएगा। चांद पर हमने फतह हासिल की है, अब सूरज की बारी है और इसीलिए पूरे देश। और इस समय की एक और बड़ी खबर आ रही है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा की ताजा तस्वीरें आपके सामने हैं। अब से कुछ ही देर बाद जो है ग्यारह बजकर पचास मिनट पर जो है आदित्य वन लॉन्च कर दिया जाएगा। ये कुछ ताजा तस्वीरें आप देख रहे थे कि वहां के जो वैज्ञानिक हैं जिन्होंने अथक मेहनत की है वो इंतजार कर रहे हैं, पल पल इंतजार कर रहे हैं और सबकी नजर अपने मॉनिटर पर है। वो देख रहे हैं कि कहीं कोई कमी ना रह जाए और इसीलिए आप देख सकते हैं ये सीधी तस्वीरें, ये कुछ वो पुरानी तस्वीरें हैं जब आदित्य एल वन की शुरुआत हुई थी और उस शुरुआत करते करते अब आज की वो तारीख बेहद महत्वपूर्ण तारीख है कि आज उस घड़ी, उस पल पर हम पहुंच गए हैं कि हिंदुस्तान अब से कुछ ही मिनट बाद एक नई उपलब्धि, एक नई फहरिस्त में एक नए कीर्तिमान स्थापित करने जा रहा है और वो भी स्पेस सुपर पावर के रूप में हिंदुस्तान का नाम अब स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जा रहा है। आज से 10 दिन पहले चंद्रयान थ्री की सफलता ने, ये आप अपने स्क्रीन पर पांच बड़ी तस्वीरें देख सकते हैं कि इतिहास बनाने को तैयार अंतरिक्ष में हिंदुस्तान का चमत्कार ही है।
आप वो तस्वीरें देखिए, इसरो के वैज्ञानिक तैयार बैठे हुए हैं, बस इंतजार कर रहे हैं ग्यारह बजकर पचास मिनट का। स्कूली बच्चों की तस्वीरें देख सकते हैं कि कितना उत्साह है, उमंग है। इस सफलता के पल के वो साक्षी बनना चाह, बनना चाहते हैं। पूरे देश को इंतजार है सफल लॉन्चिंग के लिए। हवन, पूजन, अर्चन, प्रार्थनाएं चल रही है पूरे देश भर में। और बीच की जो तस्वीर है वो आदित्य एल वन वही है। अब से कुछ ही देर बाद मैं कहा जा सकता है कि आधे घंटे से भी कम का समय बचा है जब हिंदुस्तान जो है अपने अंतरिक्ष क्षेत्र में अपने कदम को मजबूत करेगा। और एक बार फिर इसरो आपको लिए चलते सीधे, इस पे इसरो लिए चलते, जहां पर अब से कुछ ही देर बाद इस आदित्य एल वन को लॉन्च किया जाएगा। आप देख सकते हैं वो डॉक्यूमेंट्री है, वो तस्वीरें जो इनके अथक परिश्रम, अथक परिणाम का नतीजा है। और, और आज हम उस जगह, उस तारीख पर पहुंच गए हैं, उस पल पर पहुंचने वाले हैं। ये वही तस्वीरें आपको दर्शाती हैं कि किस तरीके से तैयारी की गई आदित्य एल वन की। सैकड़ों हजारों वैज्ञानिकों ने इसको तैयार किया और सबसे खास बात स्वदेशी है, यानी कि इसमें किसी भी देश की मदद नहीं ली गई है। तो आप समझ सकते हैं कि अंतरिक्ष क्षेत्र में, स्पेस में भी भारत कितना आत्मनिर्भर बनता जा रहा है। पहले हमने देखा कि 104 उपग्रह लॉन्च करके भारत ने रिकॉर्ड बनाया था। ये वही भारत जैसे हम लगातार कह रहे हैं कि पहले दूसरे देशों पर निर्भर रहता, तो ये वो सीधी तस्वीरें आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अब से कुछ ही पल बाद, कुछ ही देर बाद अंतरिक्ष, अंतरिक्ष के क्षेत्र में आप इस सोमनाथ को देख सकते हैं कि इसरो के जो चेयरमैन हैं, जिन्होंने चंद्रयान थ्री को सफलतापूर्वक साउथ पोल पर लॉन्च किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फोन पर बात की थी, उस समय विदेश में थे पीएम मोदी और वहां पर पहुंचे, उन्होंने बधाई दी, शुभकामनाएं दी। लगातार आप देख रहे हैं सीधी तस्वीरें इसरो से आ रही, बस कुछ पल कुछ क्षणों का इंतजार। सीएम नौटियाल जी, कैसे देखते हैं जब हम स्पेस वेदर की बात करते हैं और जो जानकारी निकल के आएगी, आपको लगता है कि मौसम में एक बड़ा परिवर्तन आएगा, मौसम से जुड़ी जो समस्याएं होती है, जो कम जानकारी रहती है, वो जो जानकारी मिलेंगी तो स्पेस वेदर और खासतौर से पृथ्वी के मौसम में भी एक बड़ा चीजें जानकारी निकल के सामने आएंगी।
सूरज का सीधा प्रभाव हमारी पृथ्वी पर पड़ता है। हम सब जानते हैं, चाहे बारिश हो, चाहे हवाओं का चलना हो, चाहे तापमान हो, इनका सीधा संबंध सूरज से है। तो सूरज हमारा दोस्त भी है, सूरज हमारा थोड़ा सा दुश्मन भी है। तो इसीलिए अपने दोस्त के भी और दुश्मन के व्यवहार को समझना बहुत ज़रूरी है। हम जानना चाहते हैं कि सूरज से जो विकिरण निकलता है, जो रेडिएशन निकलता है, चाहे वो सॉफ्ट एक्सरेज हो, चाहे वो हार्ड एक्सरेज हो, यानी ज़्यादा एनर्जी की एक्सरेज हो, उससे जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन निकलता है उसके बारे में भी हम जानना चाहते हैं, क्योंकि वो हमारी ओजोन की लेयर को प्रभावित करता है।
अल्ट्रावायलेट
इसके अलावा जो उसकी सोलर विंड है, जो सौर पवन है, जो उसका सबसे बाहरी आवरण है, उसका लगातार एक्सपेंशन हो रहा है और उसके साथ में बहुत सारे पार्टिकल, इनमें प्रोटॉन भी हैं, अल्फा भी हैं, तो आयरन के ग्रुप के जो हैवी एलिमेंट्स हैं वो भी हैं, नोबल गैसेस भी हैं, ये लगातार वहां से बाहर निकल रही हैं। हमारा वातावरण उनमें से अधिकांश को धरती की सतह तक नहीं पहुंचने देता। उनके सिग्नेचर्स हमें चंद्रमा की चट्टानों में और चंद्रमा की मिट्टी में मिले हैं।
तो हमारी जो सन की स्टडी होगी और जो हमारे चंद्रमा की जो स्टडी होगी, ये एक दूसरे को एक तरीके से कॉम्प्लीमेंट भी करेंगी, एक दूसरे को संपूरित भी करेंगी, पूरक होंगी एक दूसरे की।
कॉम्प्लीमेंट भी करेंगे
और जिसे आप स्पेस वेदर की जो आपने बात कही, इसमें बहुत सारी चीज़, ये सारा रेडिएशन भी उसका भाग है।
जी,
जो इंफ्रारेड रेडिएशन सूरज से आता है, यानी गर्मी जो आती है, वो भी उसका भाग है। इसके अलावा क्योंकि हम पृथ्वी से काफ़ी दूर होंगे, तो वहाँ पर पृथ्वी का जो चुंबकीय क्षेत्र है, मैग्नेटिक फील्ड है, वो करीब करीब शून्य होगा। तो उस जगह से हम सूरज का जो मैग्नेटिक फील्ड है और जो इंटरप्लेनेटरी मैग्नेटिक फील्ड है, उसका अध्ययन कहीं अच्छी तरह से कर पाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, उसका अध्ययन कहीं अच्छी तरीके से कर, कर पाएंगे। और लगातार तस्वीरें भी आ रही है। एक बार फिर हम कुछ तस्वीरें आपको दिखाना चाहते हैं जो ये बताती हैं कि आने वाले दिनों में हिंदुस्तान जो है कितनी बड़ी बड़ा कीर्तिमान इसरो ने जारी किया। पीएसएलवी सुबह ग्यारह बज के पचास बजे लॉन्च होगा आदित्य एल वन। तो लगातार वो तस्वीरें आप देख रहे हैं, इसरो ने जारी किया पीएसएलवी रॉकेट का एक वीडियो जारी किया है कि कैसे आदित्य एल वन की शुरुआत हुई, कैसे वैज्ञानिकों ने काम किया और आज का जो तार, आज का जो दिन है, जो तारीख है, यहां तक पहुंचने में वैज्ञानिकों की कितनी मेहनत रही है, कितना संघर्ष रहा। तो चलिए अपने संवाददाता दुर्गा शर्मा की एक रिपोर्ट देख लेते हैं। उन्होंने नक्षत्रशाला में एक वैज्ञानिक से उन्होंने बात की, क्या कुछ उन्होंने कहा, एक बार हम सुन लेते हैं।
चंद्रयान तीन की सफल लैंडिंग के बाद अब भारत ने सूर्य की तरफ उड़ान भरी है और अब से कुछ ही घंटों बाद आदित्य एल वन की लॉन्चिंग होगी। इस पर अधिक बातचीत के लिए हमारे साथ नक्षत्रशाला लखनऊ के वैज्ञानिक डॉक्टर सुमित श्रीवास्तव जी हैं। सुमित जी, हम सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि आदित्य मतलब सूर्य, एल वन के क्या आशय हैं, थोड़ा सा आप इसका सरलीकरण करते हुए समझा सकें कुछ।
एल वन का मतलब लाग्रेंजियन पॉइंट होता है। ये धरती और सूर्य के बीच में वो स्थान होता है जहाँ पे धरती का धरती और सूर्य के बीच का गुरुत्वाकर्षण बैलेंस हो जाता है और ये नील नल पॉइंट कहलाता है। और यहाँ पे कोई भी चीज़ होगी तो वो ना ही धरती की तरफ गिरेगी और ना ही सूरज की तरफ गिरेगी और वो लगातार एक स्पेस में वो ऑर्बिट करती रहेगी। तो इस तरीके से पांच लैग्रेंजियन पॉइंट्स होते हैं और ये लैग्रेंजियन पॉइंट वन पे जा रहे हैं, इसलिए इसको एल वन नाम दिया गया।
अच्छा सुमित जी, आज ये इसकी यात्रा शुरू होगी तो आदित्य एल वन की जो जर्नी है और इससे क्या लाभ होंगे, थोड़ा सा उसके बारे में आपसे समझना चाहेंगे।
ग्यारह पचास पे आदित्य एल वन का लॉन्च है इस, और इससे पहले सोहो नासा का पार्कर प्रोब भी गए हुए हैं, लेकिन L one Lagrangian point one यानी पंद्रह लाख किलोमीटर दूर अब तक किसी ने भी अपना जो सोलर यान है वो नहीं भेजा है। तो भारत इस क्षेत्र में प्रथम है और इस कहते हैं जो सन की स्टडी है उसके लिए ये महत्वपूर्ण है। हम सन को डिटेक्ट कर पाएंगे या फिर कोई भी ऐसा फिनोमेना जिसकी वजह से धरती को नुकसान पहुंच सकता है उसको हम पहले से ही प्रिडिक्ट कर पाएंगे।
पहले चंद्रयान और अब आदित्य एल वन भारत अंतरिक्ष की दुनिया में सिरमौर बनने की तरफ बढ़ रहा है, क्या कहेंगे इस पर?
चंद्रयान के तुरंत बाद आदित्य एल वन और उसके बाद में अभी कई स्पेस मिशंस और आने हैं और ये सारे स्पेस मिशंस जो हैं वो हमारे जो मानव जो मानव को लेके जाने वाले यान से, जैसे गगनयान है, तो उस दिशा में हमारे छोटे-छोटे स्टेप्स हैं और कुछ कुछ समय बाद ये समय भी आएगा जब हमारा मानव सहित जो अंतरिक्ष यान है वो भी स्पेस में सफ़र कर रहा होगा।
फिलहाल हमें इंतजार है आदित्य एल वन की लॉन्चिंग का और इससे सहायता मिलेगी सूर्य के अध्ययन के लिए। लखनऊ में कैमरा पर्सन विवेक कश्यप के साथ मैं दुर्गा शर्मा, डीडी न्यूज़ लखनऊ।
तो आपने सुना कि वैज्ञानिक भी लगातार इस सफलता को लेकर उत्साहित हैं। सीएम सीएम नौटियाल जी, कहा जाता है कि सूर्य इतना बड़ा है कि लगभग तेरह लाख प्लेनेट जो हैं उसमें समा सकते हैं। तो अभी बहुत कुछ जानकारी वहाँ से निकलनी बाकी है। अभी तो एक कहा जा सकता है कि शुरुआत हुई है, एक पॉइंट पर पहुँचा है।
जी, आपका कहना बिल्कुल सही है। सूरज का में जितना मास है उसकी तुलना में पृथ्वी का मास जो है या दूसरे ग्रहों का मास जो है वो बहुत कम है। उसका रेडियस भी, और हमारे अगर पूरे सौर सिस्टम का जो सबसे डोमिनेटिंग कंपोनेंट है वो सूरज है, आकार के हिसाब से, आयतन के हिसाब से।
सूरज।
हाँ, ये ज़रूर है कि उसका जो, उसकी जो डेंसिटी है वो पृथ्वी के जो पदार्थ हैं, पृथ्वी के एवरेज डेंसिटी के करीब एक चौथाई है, लेकिन उसका आकार इतना बड़ा है कि कुल मिलाकर उसका मास बहुत ज़्यादा है और वो पूरे हमारे, और यही कारण है कि सारे ग्रह इस सूरज के चारों तरफ चक्कर काटते हैं। तो अगर आप सूरज की बात करें तो सूरज का जो हमें रूप दिखाई देता है वो एक्चुअली उसका प्रकाश मंडल या फोटोस्फीयर है, और इनफैक्ट जो क्रोमोस्फीयर है वो उसके बाहर है, लेकिन वो हमें इसलिए नहीं दिखाई देता कि दोनों के तापमान में हज़ार डिग्री सेल्सियस का अंतर है।
अंतर आता है।
जी, प्रकाश मंडल या फोटोस्फीयर कहीं ज़्यादा ब्राइट है, लेकिन सबसे ज़्यादा टेम्परेचर उसके बाद बाहर आए तो वो उसके कोरोना का या सोलर किरीट का है, और जो पार्कर प्रोब है उसने ऑलमोस्ट उस किरीट को या उस जो मुकुट कह सकते हैं आप, उसको ऑलमोस्ट छुआ है।
हम्म, ठीक है।
और वो लगातार
लोगों में लोगों में एक अंदर ये भी एक जिज्ञासा है कि आखिर आदित्य एल वन जब वहाँ पहुंचेगा, जो जानकारी निकल करके सामने आएगी, उससे लोगों के जीवन में कितना बदलाव आएगा?
जी।
वेदर को लेकर चाहे हो या फिर रेडियो की फ्रीक्वेंसी को लेकर हो, जीपीएस को लेकर हो, हवाई सेवाओं को, क्या कुछ परिवर्तन आ सक आएगा?
देखिए, सैटेलाइट्स के आधार पर हम ये सारी जानकारी प्राप्त करते हैं, ये तो सही है। अगर हम सूरज का बिहेवियर ज़्यादा अच्छी तरह से समझेंगे तो हम ज़्यादा बेहतर पोजीशन में होंगे ये प्रेडिक्ट करने की कि सोलर स्टॉर्म कब आएगा, किस समय उसकी वजह से आउटेज हो सकता है पावर का, किस समय उसकी वजह से हमारा रेडियो कम्युनिकेशन डिस्टर्ब हो सकता है।
ठीक है,
अब जब स्पेसशिप्स बाहर भेजे जाते हैं तो उन पर भी प्रभाव पड़ता है इस रेडिएशन एनवायरनमेंट का। तो इन सब चीज़ों के बारे में हमें ज़्यादा अच्छी जानकारी सूरज के बारे में मिलेगी, सूरज के बिहेवियर के बारे में मिलेगी। तो जैसा मैंने कहा कि दोस्त हो या दुश्मन, उसका व्यवहार जानना बहुत ज़रूरी है।
क्या जो जो नेचुरल कैलेमिटी है, जो प्राकृतिक आपदाएं, इन, इन पर भी कुछ प्रभाव पड़ सकता है, इनकी जानकारी पहले से मिल सकती है और हम बेहतर अपने आप को।
जी जी, कहा कहा जाता है कि मौसम का और क्लाइमेट का संबंध सूरज से है। कुछ लोगों ने थ्योरी दी थी कि जो प्रेसिपिटेशन होता है या वर्षा होती है वो कितने आयंस वातावरण में है इससे भी जुड़ा हुआ है, और सूरज के से जो रेडिएशन निकलता है उसकी वजह से आयोनाइजेशन होता है। लोगों ने इसके बीच में भी संबंध स्थापित करने की कोशिश की थी। बहुत वेल स्टेप्स नहीं है, लेकिन जब हम पृथ्वी से काफी दूर जाकर
नौटियाल साहब, आपको रोकना चाहूँगा, एक और बड़ी खबर है, आदित्य एल वन लॉन्च होने में अब सिर्फ पंद्रह मिनट बाकी रह गए हैं, मात्र पंद्रह मिनट बाकी रह गए हैं। ग्यारह बजकर पचास मिनट पर आदित्य एल वन जो है वो लॉन्च हो जाएगा। देश के पहले सूर्य मिशन का जो काउंटडाउन है वो तेजी से बढ़ता जा रहा है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा में लॉन्चिंग की तैयारियां जो है वो पूरी कर ली हमने। कुछ देर पहले तस्वीरें भी दिखाई दी और एक बार फिर हम आपको सीधे ले चलेंगे, वो तस्वीरों को दिखाएंगे। आदित्य एल वन लॉन्च होने में अब मात्र पंद्रह मिनट बाकी रह गए हैं, यानी कि सिर्फ ग्यारह बजकर पचास मिनट पर आदित्य एल वन भारत का पहला सौर मिशन जो है वो लॉन्च हो जाएगा और भारत चौथा बड़ा देश बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि लगातार जो है वो समय कम होता जा रहा है और इसीलिए जो तस्वीरें आप देख रहे हैं कि देश भर से लोग अलग-अलग तस्वीरें साझा भी कर रहे हैं, लोग पूजा कर रहे हैं, प्रार्थनाएं कर रहे हैं। मकसद यही है कि आदित्य एल वन सफल हो और अंतरिक्ष के क्षेत्र में हिंदुस्तान का जो नाम है वो मजबूती के साथ दर्ज हो। आप कुछ ग्राफिक्स एक बार देख सकते हैं कि सूर्यवन को एल वन पॉइंट पर ही क्यों भेजा जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि लगातार आदित्य को सूर्य और पृथ्वी के बीच हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा और वहीं से लगातार जो है हेलो ऑर्बिट में स्थापित होकर वो आदित्य एल वन जानकारी भेजेगा। एल वन पॉइंट के चारों ओर ऑर्बिट को कहते हैं। और एक बार आपको सीधे एक बार इसरो फिर लिए चलते हैं, जहां की तस्वीरें बेहद महत्वपूर्ण और इन्हीं तस्वीरों का इंतजार पूरा देश पूरी दुनिया कर रही थी। वो तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर सीधे देख सकते हैं कि कुछ ही पल बाद, कुछ ही क्षण बाद आदित्य एल वन लॉन्च हो जाएगा। लोगों का इंतजार, ये भारी हुजूम देख सकते हैं कि कितनी भीड़ है, कितने लोग इंतजार कर रहे हैं इस पल के साक्षी बनने के लिए। ये सीधी तस्वीरें, ये सीधी तस्वीरें आप इसरो के, इसरो से देख इसरो से देख सकते हैं, जहां पर अंदर हमने देखा, देखा कि केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह मौजूद है और बाहर की जो तस्वीर है वो भी हमने देखा कि हजारों की संख्या में लोग मौजूद हैं, क्योंकि वो सब इस पल को अपनी आंखों में अपने मोबाइल पर कैप्चर करना चाहते हैं और इसीलिए इसरो ने भी काफी कुछ तैयारी कर रखी है लगातार लोगों को इससे जोड़ने की, सही से शामिल होने की, ताकि हर व्यक्ति, हर इंसान हिंदुस्तान की सफलता पर गर्व कर सके, वो याद करके बता सके कि आज की जो तारीख है वो हिंदुस्तान के लिए कितनी महत्वपूर्ण होने वाली है। चाँद पर हमने फतह हासिल की और अब सूरज की बारी बारी है। तो ये तस्वीरें और ये वो चेहरे हैं जिन्होंने वर्षों मेहनत की है, इनके संघर्ष का परिणाम है। ये वो वैज्ञानिक है जिनकी बदौलत आज हम ये कह पा रहे हैं कि हम सूरज की तरफ हमारे कदम बढ़ रहे हैं, बढ़ने वाले हैं और कुछ ही पल बाकी रह गए हैं। हमारे साथ एक खास मेहमान भी जुड़े हैं। सर, सबसे पहले एक चीज और मैं आपसे समझना चाहूंगा, क्योंकि लगातार हम वहां से आने वाली जानकारियों की बात कर रहे हैं, वो जानकारी जब हम, क्योंकि मौसम को लेकर लगातार जो मौसम से जुड़ी जो जानकारियां निकल कर सामने आएंगी, क्या आपको लगता है जो प्राकृतिक आपदाएं हैं, नेचुरल कैलामिटी है, उस पर भी कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ेगा?
जी हाँ, पहली बात तो हमारे जो चंद्रयान तीन का जो सफल अभियान हुआ, उसके बाद ये सूर्य के अभियान में थोड़ा सा अंतर है।
हम्म। जी, हम्म।
आप समझिए कि सूर्य एक तारा है और पृथ्वी उसके चारों तरफ चलने वाला एक ग्रह है।
हम्म। हम्म।
तारे के अंदर अपनी ऊर्जा होती, अपनी चमक होती है और उसका अपना एनर्जी का इतना बड़ा स्टोर होता है, उसका अपना सिस्टम होता है।
हम्म।
इसलिए सूर्य के ऊपर जो हमारी विजय है ये कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें हमको काफ़ी कठिनाइयों का भी सामना पड़ सक, करना पड़ सकता है। उसका टेम्परेचर बदलता भी है, उसके केंद्र में उसका बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, फिर आगे फिर आगे उसके टेम्परेचर में इतना गैप पड़ जाता है कि हम लोग जब किसी चीज़ का ऑब्जर्वेशन करते हैं तो बजाय चमक के हमको काली रेखाएं मिलती हैं, जिनको फ्राउनहोफर रेखाएं हम कहते हैं।
गैप, हाँ।
उन फ्राउनहोफर रेखाओं के कभी-कभी पैटर्न बदलते हैं, जिससे हम बैठे-बैठे स्वयं अपने ऑब्जर्वेशन के ऊपर अंदाज लगा पाते हैं कि सूर्य के अंदर क्या-क्या परिवर्तन आ रहे होंगे। निस्संदेह सूर्य के इस परिवर्तन से धरती को तो प्रभावित होना ही होना है।
हम्म।
यहाँ तक होना है कि हमारे सारे मौसम, मौसम के साथ ये तो आप जानते हैं कि धरती के, के घूमने और चलने के कारण और दिन रात और यहाँ तक कि पूरा वर्ष, उस सबकी काउंटिंग सभी कुछ तो सूर्य के ऊपर निर्भर है।
हम्म।
तो वो इतना आसान हमारा मिशन नहीं है, इसलिए हमारे इसरो ने ये बहुत अच्छी, बहुत अच्छी तरकीब निकाली है।
क्या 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 बहुत अच्छी तैयारी की। क्या वैज्ञानिकों को ये भी उत्साहित है, वो भी जान, जान जानना चाहते हैं कि जो बाहर की परतें हैं सूरज की वो तो ज्यादा गर्म, लेकिन जैसे जैसे अंदर की परतें हैं वो बनिस्बत ठंडी है। क्या ये भी एक बड़ी दिलचस्प जानकारी ऊपर निकल के सामने आएगी?
मजे की बात यह है कि वो बाहर की ओर भी गर्म है और केंद्र भी गर्म है, बीच में ठंडा है, जिसके कारण उसके अंदर एब्जॉर्प्शन हो जाता है, बजाय उसमें से एमिशन उत्सर्जन के वहाँ पर एब्जॉर्प्शन हो जाता है, जिसके कारण कि ऐसी ऐसी रेखाएं मिलती हैं जिनके ऊपर हम केवल अंदाज लगा पाते हैं।
बीच में ठंडा है।
लेकिन आज क्या हो रहा है, आज हम उसके काफ़ी नज़दीक पहुंच रहे हैं।
सबसे पहले पहले जब यहाँ से हम पार करेंगे, हमारी
आ, मैं आपको रोकना चाहूँगा, एक और बड़ी खबर आ रही है, आदित्य एल वन लॉन्च होने में मात्र 10 मिनट बाकी रह गए हैं।
दस मिनट बाकी हैं।
आप देख सकते हैं, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से लगातार जो तस्वीर है वो बदलती जा रही है। आदित्य एल वन लॉन्च होने में मात्र 10 मिनट बाकी रहे और 10 मिनट बाद जैसे ग्यारह बजकर पचास मिनट बजेगा वैसे हिंदुस्तान जो है वो एक नया कीर्तिमान स्थापित कर लेगा अंतरिक्ष के क्षेत्र में। और अंतरिक्ष के क्षेत्र में हिंदुस्तान 2014 के बाद से देखा जा रहा है कि लगातार मजबूती के साथ लगातार मजबूती के साथ वो आगे बढ़ता जा रहा है। बहुत कठिन है डगर सूरज की यात्रा की शुरुआत लोअर अर्थ ऑर्बिट से करेगा, यानी कि धीरे-धीरे जो है आदित्य एल वन जो है धीरे-धीरे आगे बढ़ेगा और फिर पृथ्वी की कक्षा को जब छोड़ेगा। यात्रा की शुरुआत आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो आदित्य एल वन है वो बढ़ेगा। 3 या 4 ऑर्बिट के चक्कर लगाने के बाद धरती के गुरुत्वाकर्षण से क्षेत्र से बाहर हो जाएगा, जो मैग्नेटिक पावर है उससे बाहर हो जाएगा। और ये पांचवा बड़ा मिशन होगा इसरो का जो धरती की कक्षा से बाहर जा रहा है। हमने मंगलयान देखा, चंद्रयान 1, 2 और 3 देखा और ये जो है आदित्य एल वन। इसके बाद क्रूज फेज आएगा जो लंबा चलेगा, जहां पर वो उसके सर्किल में राउंड करेगा। तो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर समझने की कोशिश कर सकते हैं। और ये सीधी तस्वीरें आप इसरो की देख रहे हैं, जहां पर सबको बस इंतजार है ग्यारह बजकर पचास मिनट का, 10 मिनट से भी कम समय रह गया है। और सिर्फ इसरो नहीं, इसरो के अंदर बैठे जो सैकड़ों वैज्ञानिक हैं, इसके बाहर इसरो के आसपास जो हैं, आपने अभी तस्वीरें देखी थी कि वहां पर भी लोग एकत्रित हैं। हर कोई इस सफलता का साक्षी बनना चाहता है। इस हिंदुस्तान के इतिहास का जो स्वर्णिम अध्याय लिखने वाला है अब से कुछ मिनट बाद, उसका भी वो भागीदार, उसका सहभागी बनना चाहता है। और इसीलिए प्रयास भी किए गए हैं कि पूरे देश को इस सफलता से जोड़ा जा सके, क्योंकि ये बताया जा सके कि हिंदुस्तान के जो वैज्ञानिक हैं वो लगातार कितनी मेहनत कर रहे हैं और उनकी बनस्बत, उनकी मेहनत की बदौलत ही हिंदुस्तान जो है अंतरिक्ष अंतरिक्ष के क्षेत्र में भी अपना तिरंगा फहरा रहा है। हमने चंद्रयान थ्री की सफल लैंडिंग देखी साउथ पोल पर, दक्षिण ध्रुव पर। दक्षिण ध्रुव पर पहुंचते हिंदुस्तान जो है विश्व का पहला देश बन गया। और अब एक बार फिर आज दसवां दिन है, और दसवां दिन फिर भी फिर ही हिंदुस्तान जो है चमत्कार के लिए तैयार है और लगातार सब सबकी निगाहें जो हैं अपनी घड़ी की सुई पर टिकी हुई हैं। ये वो तस्वीरें, वो चेहरे हैं जो आप देख सकते हैं जिनकी अथक मेहनत रही है आदित्य एल वन को सफल करने में। और सौर मिशन यानी कि हिंदुस्तान का पहला सौर मिशन है और इसलिए सबसे ज्यादा उत्सुकता है, क्योंकि अभी तक जो भी जानकारी सूर्य की होती थी वो ऑब्जर्वेटरी में मौजूद जो दूरबीन है उनके माध्यम से जानकारी एकत्रित की जाती थी। लेकिन अब आदित्य एल वन जमीन से 15 लाख किलोमीटर जो एल वन जो जो बिंदु है वहां पर रहेगा और वहां से चक्कर लगाकर जानकारी एकत्रित करेगा। 5 साल तक ये जानकारी एकत्रित करता रहेगा। सर कैसे देखते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि चंद्रयान थ्री की सफलता ने हिंदुस्तान को एक नया कीर्तिमान, नई जगह पहुंचा दिया है, खासतौर से जब हम स्पेस सुपर पावर की बात करते हैं?
निस्संदेह एक तो हमने चंद्रयान में भी, चंद्रयान तीन जहाँ पर उतरा वो साउथ पोल था और स,
सर एक बार और रोकना चाहूँगा, आदित्य एल वन लॉन्च होने में मात्र सात मिनट बाकी रह गए हैं।
सात मिनट बाकी हैं।
आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लगातार लोगों की धड़कनें बढ़ती जा रही हैं। सिर्फ सात मिनट बाकी रह गए हैं। ग्यारह बजकर पचास मिनट की जैसे ही जो घड़ी की सुई है, घड़ी का जो कांटा है वहां पर पहुंचेगा, वैसे हिंदुस्तान जो है अपने आप में अंतरिक्ष के क्षेत्र में एक नया कीर्तिमान, एक नई उपलब्धि के साथ, एक नए स्वर्णिम अध्याय के साथ अपने नाम, अपना नाम जो है वो तिरंगा फहराएगा आदित्य एल वन के माध्यम से। सिर्फ सात मिनट बाकी रह गए। जी सर,
देखिए कितनी तो अभी इसको दूरी चलनी पड़ेगी, इस पूरी दूरी में इसको 125 दिन लगेंगे।
बिल्कुल।
125 दिन के बाद ये उस ऑर्बिट के यानी उस परिधि के ऐसे बिंदु पर पहुंचेगा जहां पर कि सूर्य और धरती दोनों के गुरुत्वाकर्षण का निम्नतम प्रभाव है, जहां पर उसे अपनी स्वतंत्रता मिलेगी और वो सूर्य से प्राप्त होने वाली सूचनाएं भी इकट्ठा कर पाएगा।
जी।
दूसरी बात यह कि सूर्य का तापमान बहुत ज़्यादा है और उस तापमान के हिसाब से इस हमारे स्पेसक्राफ्ट को ऐसे बिंदु पर रखा जाएगा कि वहां पर उस तापमान के होते हुए भी सूचनाओं पर किसी प्रकार का कोई भी प्रतिकूल प्रभाव न पड़े।
हम्म। हम्म।
ये अपने में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। आपने देखा कि चंद्रयान तीन की उपलब्धि के बाद वहां से जो जो सूचनाएं मिल रही हैं वो इतनी चमत्कारिक हैं कि जिनकी हमने कभी कल्पना भी नहीं की थी, वो अकल्पनीय है और हमने भी कभी नहीं सोचा था।
कल्पना नहीं की थी। हम्म।
इसी प्रकार हम इस बात के लिए श्योर हैं कि हमारे इस हमारे देश ने एक ऐसा काम किया है कि सूर्य के बारे में भी बहुत सारी रहस्यमय बातें जो हम बैठ करके सोचते हैं, वैज्ञानिक होते हुए भी हम सोचते हैं, वो वहां पर सुलझ जाएंगी।
ठीक है, इससे इसी ये एक चीज और मैं आपसे जरूर समझना चाहूंगा कि आपने वो भी तस्वीर देखी देखी होगी जब साइकिल पे ले जाकर उसकी शुरुआत।